Welcome to step up I स्वागत है आप सभी लोगों का The Indian Express के एडिटोरियल डिस्कशन आज है 26 February 2019 तो आइए सबसे पहले ये देख लेते हैं कि ऐसे कौन से आर्टिकल्स हैं जो आज हमारे लिए इंपॉर्टेंट हैं। ये आर्टिकल अरुणाचल प्रदेश में पीआरसी के ऊपर जो वायलेंस इमर्ज होकर आया है उसके बारे में है। पूरा मामला जानेंगे, इशू को समझेंगे और जो कुछ बेसिक्स हैं उनको भी समझने की कोशिश करेंगे। ये आर्टिकल भारतीय शिक्षा बोर्ड के बारे में है, इस पर भी हम चर्चा करेंगे, जानेंगे पूरा इशू क्या है। देखिए, ये आर्टिकल पुलवामा अटैक के बारे में है, पॉइंट्स सारे पुराने हैं तो हमें ये आर्टिकल डिस्कस नहीं करना। कुछ नए डेवलपमेंट्स हुए हैं। इंडिया की एयरफोर्स ने 80 किलोमीटर अंदर जाकर पाक ऑक्यूपाइड कश्मीर में जो टेरर कैंप्स थे उन पर स्ट्राइक्स की हैं। तो ये अभी वर्तमान की नई डेवलपमेंट्स हैं, इन पर कुछ आर्टिकल्स आएँगे तो हम उन्हें ज़रूर डिटेल से डिस्कस करेंगे, इस आर्टिकल को नहीं करेंगे। ये आर्टिकल इंडिया ईयू रिलेशंस के बारे में है, अगेन इंपॉर्टेंट आर्टिकल, हम इस पर भी डिटेल से चर्चा करेंगे। इस पेज पर यह article state of democracy in the world report के बारे में है। इंडिया की रैंकिंग में एक पायदान का इंप्रूवमेंट हुआ है, राइटर इससे बहुत खुश नहीं है, उसी पर चर्चा की गई है, इसे भी हम डिटेल से डिस्कस करेंगे। ये आर्टिकल यूएस और नॉर्थ कोरिया के बीच में जो अभी डेवलपमेंट चल रहे हैं उनके बारे में है। सी राजा मोहन जी का आर्टिकल है, अच्छा ही होगा डेफिनेटली, हम इसे भी डिटेल से डिस्कस करेंगे। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, देखते हैं आज हमारे पास ऐसे राइटिंग के लिए क्या है। Extremes to the right and to the left of any political dispute are always wrong. Eisenhower ने ये बात कही थी कि आप किसी भी एक्सट्रीम में जाएं, लेफ्ट या राइट, लेफ्ट राइट का मतलब आप जानते हैं, लेफ्ट ऐसे ग्रुप्स होते हैं जो कि जो निचला तबका है समाज का उसके लिए वो आवाज़ उठाते हैं, उनके अधिकारों की बात करते हैं, वो सोशियो इकोनॉमिक इक्वलिटी की बात करते हैं। जबकि राइट जो है, जो राइट ग्रुप के लोग हैं वो नेशनैलिटी की बात करते हैं, नेशनल प्राइड की बात करते हैं। तो ये जो ग्रुप्स हैं इनमें किसी का भी एक्सट्रीम अच्छा नहीं होता, ऐसा आइजनहोवर का मानना था। ये सच्चाई भी है, बिकॉज देखिए जब राइट एक्सट्रीम होता है तो विजिलेंटिज्म के केसेस आने लगते हैं। हम देखते हैं कि रिलीजन के नाम पर या फिर नेशनलिटी के नाम पर या किसी अन्य व्यक्ति के जो नेशनल सेंटिमेंट्स हैं उन पर क्वेश्चन मार्क्स रेज किए जाने लगते हैं। तो ये सारी चीज़ें देखने को मिलती हैं। जब ये बहुत एक्सट्रीम में जाता है, राइट जो है वो एक्सट्रीम में जाता है, जब लेफ्ट एक्सट्रीम में जाता है तो नक्सलवाद जैसी समस्या इमर्ज होकर आ जाती है। तो दोनों एक्सट्रीम में ना जाएं, दोनों अपनी अपनी जगह पे सही हैं। नेशनलिज्म होना बहुत ज़रूरी है, लोगों को अपने देश पर प्राइड हो ये बहुत ज़रूरी है, लेकिन ये इतना ना हो कि आप दूसरों को नुकसान पहुंचाने लगें। सोशियो इकोनॉमिक इक्वलिटी ज़रूरी है, जो समाज का निचला तबका है उसके हितों का ध्यान रखना ज़रूरी है, लेकिन ये इस हद तक नहीं जाना चाहिए कि लोग हाथों में बंदूक उठा लें और फिर ये ना देखें कि वो किसके ऊपर गोलियां बरसा रहे हैं। तो ये स्टेटमेंट बहुत अच्छा है, आप इसका यूज़ कर सकते हैं। पहला आर्टिकल देखेंगे, लैंड लेंड अ हैंड। तो देखिए ये जो आर्टिकल है इसे एल्सबैता बैंकोस्का, शायद मैं नाम सही प्रोनाउंशिएट ना कर रहा हूँ, थोड़ा सा डिफिकल्ट नाम है एटलीस्ट फॉर इंडियंस। ये पोलैंड की हैं और अभी ये ईयू की commissioner for internal market industry entrepreneurship and M S M E के लिए हैं। ये अभी इंडिया के विजिट पर हैं, तो ये आर्टिकल उन्होंने ही लिखा है, तो इस पर हम चर्चा करेंगे। वो इंडिया और ईयू के रिलेशंस को एलिबरेट कर रही हैं। आइए बात करते हैं। देखिए नवंबर लास्ट ईयर में यूरोपियन यूनियन ने एक कम्युनिकेशन अडॉप्ट किया, ठीक है, that set out Union's vision for strategy to strengthen its cooperation and partnership with India. अब ये जो एजेंडा तैयार किया गया था उसमें ईयू का जो अप्रोच था, जो विजन था, वो कैसे इंडिया के साथ अपने रिलेशंस को आगे बढ़ाना चाहते हैं, कोऑपरेट करना चाहते हैं, पार्टनरशिप को बेहतर करना चाहते हैं, उन सारी चीज़ों को वहाँ पर एक्सप्लेन किया गया था। This new strategy developed in broad consultation with European and Indian stakeholders. और जब ये नई स्ट्रेटजी तैयार की गई थी तो सभी stakeholders including in Europe and in India बातचीत की गई थी। यहाँ पर दिखाता है कि ईयू इंडिया के रोल को इंटरनेशनल रीजनल मैटर्स में कितना सिग्निफिकेंट मानता है। इंडिया एक इमर्जिंग ग्लोबल पावर है जो कि एक की रोल प्ले कर रहा है मल्टीपोलर वर्ल्ड में। मल्टीपोलर वर्ल्ड का मतलब होता है जहां पर कई सारे सेंटर ऑफ पावर्स हों, जैसे कि पहले बाईपोलर वर्ल्ड था, दो शक्तियां थी विश्व में, एक यूएसए दूसरा यूएसएसआर। अभी जो स्थिति बनी हुई है, देश दुनिया जो है वो कहीं ना कहीं यूनिपोलर हो चली थी उन्नीस सौ इक्यानवे के बाद कुछ समय के लिए, जब केवल यूएस डोमिनेट कर रहा था। लेकिन अब दुनिया धीरे धीरे मल्टीपोलर बन रही है। मल्टीपोलर का मतलब, पोल का मतलब होता है सेंटर, ठीक है, और सेंटर यहां पर क्या मतलब है उस सेंटर का, सेंटर ऑफ पावर। तो मल्टीपोलर का मतलब कि कई सारे सेंटर ऑफ पावर हैं, कई सारे देश हैं जो शक्तिशाली हैं, एक और India, Japan, China, South Africa आप देखें तो वो भी इमर्ज होकर आ रहे हैं, मिडिल ईस्ट की कंट्रीज, यूरोप में कुछ देश, जर्मनी, फ्रांस और यूएस ऑलरेडी अच्छी स्थिति में है ही, रशिया अपना जो, अपनी जो लीगेसी है उसको और स्ट्रॉन्ग कर रहा है। तो कई सारे सेंटर ऑफ पावर्स उमर्ज इमर्ज होकर आ रहे हैं, तो दुनिया मल्टीपोलर बन रही है और यहाँ पर इंडिया एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगा या फिर कर रहा है। हालांकि देखिए काफ़ी अच्छा कन्वर्जेंस देखने को मिल रहा है ईयू और इंडिया के बीच में ग्लोबल और रीजनल इश्यूज पर, जहां पर दोनों ही एक दूसरे से बेनिफिट अवेल कर रहे हैं। इकोनॉमिक ग्रोथ और बिजनेस अपॉर्चुनिटीज को एक्सप्लोर किया जा रहा है। लेकिन यहाँ पर इस बात को भी रिकॉग्नाइज करने की, हाँ रिकॉग्नाइज किया जा रहा है, एक्नॉलेज किया जा रहा है दोनों साइड्स की ओर से कि अभी भी ये जो पार्टनरशिप है ये अनटैप्ड है, हम और बेहतर कर सकते हैं, हम और अच्छा कर सकते हैं। हमें ये भूलना नहीं चाहिए कि ईयू और इंडिया दोनों मिलकर दुनिया के लगभग दो बिलियन पॉपुलेशन को कवर करते हैं, जो कि बहुत ही सिग्निफिकेंटली इकोनॉमिक डिस्कोर्स को या फिर ह्यूमन डेवलपमेंट को प्रभावित कर सकते हैं। रेटर कहती हैं कि जो उनकी ऑनगोइंग विजिट है वो यहाँ पर इन पॉलिसी डायलॉग्स को और स्ट्रॉन्ग करने की कोशिश करेंगी। स्पेसिफिकली जो small and medium size enterprises हैं वो उनके लिए कुछ बातचीत करने की कोशिश करेंगी। अब देखिए कुछ यहाँ पर, अ, फील्ड्स बताए गए हैं, मतलब कुछ ऐसे एरियाज हैं जहां पर और बेहतर किया जा सकता है दोनों देशों के बीच में रिलेशंस को। ईयू और इंडिया, मतलब ईयू के लिए जो इंडिया है, या फिर हम ये कहें, मैं उल्टा बोल रहा हूँ एक्चुअली में, इंडिया के लिए ईयू एक लार्जेस्ट ट्रेडिंग पार्टनर है। इंडिया सबसे ज़्यादा ट्रेड अपना ईयू के साथ करता है, जो सभी यूरोपियन कंट्रीज हैं उनके साथ कंबाइंडली। वाइल जो इंडिया है वो ईयू के लिए नाइन्थ लार्जेस्ट पार्टनर है। जो बायलैटरल ट्रेड है गुड्स एंड सर्विसेज का वो 2017 में 100 बिलियन यूरो के आसपास पहुंच गया था। ये सिंबल यूरो का है, ठीक है, हम डॉलर की बात नहीं कर रहे हैं। There scope for much more trade, scope है और ज़्यादा ट्रेड हो सकता है। Investment and cooperation between European Union and Indian companies और अच्छा कर सकते हैं हम, जहां पर स्मॉल एंड मीडियम साइज जो एंटरप्राइजेस हैं उनको भी फायदा मिलेगा। जो यूरोपियन कंपनीज हैं जिसमें कई सारे स्टार्टअप्स भी हैं, उन्होंने कई सारे फील्ड्स में अच्छा काम किया है, टेक्नोलॉजी की फील्ड में, इन्वायरमेंट, कम्युनिकेशन, एनर्जी, इंफ्रास्ट्रक्चर। इसका फायदा इंडिया भी ले सकता है अगर दोनों आपस में कोलैबोरेट करें तो। ईयू ने एक बिजनेस सपोर्ट प्रोग्राम लॉन्च किया था। इस इनिशिएटिव के तहत जो यूरोपियन और Indian small and medium enterprises हैं वो एक साथ मिलकर आएंगे, ज्वाइंट एक्शन लॉन्च करेंगे और नॉलेज को एनहेंस करने की कोशिश करेंगे, कोऑपरेट करेंगे इस फील्ड में। तो इससे भी दोनों का कोलैबोरेशन और बेहतर हो सकता है। चौथी बात है कि स्पेस एक ऐसा एरिया है जहां पर इंडिया और ईयू आपस में कोलैबोरेट कर सकते हैं। कॉपरनिकस जो कि एक अर्थ ऑब्जर्वेटरी प्रोग्राम है, इससे इंडिया को काफ़ी फ़ायदा हो सकता है। वो इंडिया को इनपुट प्रोवाइड कर सकते हैं कि जो कॉमन चैलेंजेस हैं like environmental protection, agriculture, climate change, disaster support, इन सब चीज़ों को कैसे डील किया जाए। तो ये चार पॉइंट्स यहाँ पे बताए गए हैं, तो इन्हें भी आप याद रखने की कोशिश करिए। रेटर कहती हैं कि अपने विजिट के दौरान वो एक्सप्लोर करने का प्रयास करेंगे कि कोऑपरेशन को और कैसे बेहतर किया जा सकता है और जो अपॉर्चुनिटीज़ हैं उन्हें और कैसे एक्सप्लोर किया जाए। ये पूरा आर्टिकल हमने यहाँ पर देखा। देखते हैं अगला article, slipping on democracy. GS paper two से आप टॉपिक को जोड़ सकते हैं, role of civil services in democracy. देखिए, हाल ही में डेमोक्रेसी इंडेक्स कंफर्म करता है कि इंडिया काफ़ी प्रयास तो कर रहा है, लेकिन फिर भी हमारी रैंकिंग बहुत बेहतर नहीं है। तो ये जो डेमोक्रेसी इंडेक्स है इसके बारे में हम चर्चा करेंगे। डेमोक्रेसी इंडेक्स ये शो करता है कि हाँ कौन सी कंट्री किस कैटेगरी में पड़ रही है, वहाँ पर डेमोक्रेटिक वैल्यूज़ को कितना ज़्यादा तवज्जो दिया जा रहा है। तो हम उसके बारे में चर्चा करेंगे। फर्स्ट ऑफ ऑल एक ग्राफ है आपके सामने, आप देखिए जो डेमोक्रेसी इंडेक्स है इसे इकोनॉमिक इंटेलिजेंस यूनिट पब्लिश करती है। ये उनकी इलेवेंथ रिपोर्ट है on state of democracy in the world in 2018। इसका टाइटल क्या था? Me too, political participation, protest and democracy. इस टाइटल से इस रिपोर्ट को इस बार पब्लिश किया गया था। इस सर्वे में देखिए 165 इंडिपेंडेंट कंट्रीज को सर्वे किया जाता है, कैलकुलेट किया जाता है, कई सारे देशों को छोड़ दिया जाता है। पांच पैरामीटर्स यहाँ पे इस्तेमाल किए जाते हैं। जैसे इस बार मालदीव्स को ही कैलकुलेट नहीं किया गया, उनका इवेल्युएशन नहीं किया गया। अब देखिए यहाँ पर वेरियस ईयर्स में इंडिया की रैंकिंग दी गई है और आप देखेंगे कि जैसे जैसे समय बीता है इंडिया की जो रैंकिंग है वो लगातार खराब होती गई है। तीन बातें आप ध्यान दीजिएगा कि ये एक सौ पैंसठ देशों को, अ, रैंक करते हैं, ठीक है, ये पांच पैरामीटर पे रैंक करते हैं और जो रैंकिंग दी जाती है वो टेन पॉइंट में दी जाती है। टेन पॉइंट में फाइव फोर सिक्स टू ऐसे रैंक किया जाता है। तो यहाँ पर देखिए ईयर दिया गया है, इंडिया की रैंकिंग दी गई है और इंडिया को कितने पॉइंट मिले वो दिया गया है। अब देखिए 2007 में जो इंडिया की रैंकिंग थी वो 35 थी, इंडिया के जो पॉइंट्स थे वो 7.68 थे, मतलब 10 में से 7.68 की हम बात कर रहे हैं, साढ़े सात आप मान लो, ठीक है। 7.8 का मतलब होता है 7.80, 80, ठीक है। तो ये 10 में दिया जा रहा है, इसीलिए मैंने आपको पहले बता दिया कि जो रैंकिंग दी जाती है वो 10 पॉइंट में दी जाती है, नहीं तो आपको ये समझ में नहीं आएगा ये क्या लिख रखा है इन्होंने, 7.28, 7.3, 7.52, ये क्या लिखा है ना। अभी आपको समझ में आ रहा होगा कि 10 पॉइंट में रैंक कर रहे हैं तो वो यहाँ पे दिखा रहे हैं। अब देखो 2008 में ये रैंकिंग 35 रही, 2010 में अचानक से हमारी रैंकिंग गिर गई, 40 पे पहुंच गई, थोड़ी सी बढ़ी 2011 में 39, 38।
33, यहाँ पर देखिए रैंकिंग फिर सुधरना शुरू होती है। अचानक से गिरी है 2010 में 40 पे आई है, 2010 के बाद फिर से सुधरना शुरू हुई है, उनतालीस, अड़तीस, तैंतीस। 2014 में रैंकिंग बहुत अच्छी थी, 27 थी, और उसके बाद फिर हमारी रैंकिंग खराब होना शुरू होती है। अगेन 35 बढ़ जाती है 2015 में, 2016 में ये 32 जाती है, और 2017 में तो बहुत ही खराब स्थिति में हम पहुँच गए, यानी कि ये रैंकिंग 42 हो गई। आप यहाँ पे देखिए जो 10 साल का पैरामीटर दिया गया है, 2017 की रैंकिंग सबसे ज़्यादा खराब थी, उसमें हम 42 रैंक पे आ गए थे, ठीक है। और अभी इस बार थोड़ा सा सुधार हुआ है, लेकिन ये सुधार केवल एक रैंक का है। बयालीस हमारी पहले रैंकिंग थी, अब इकतालीस हो गई है, तो कुछ खास सुधार नहीं है, ठीक है। तो ये तो हमने एक पूरा ग्राफ देख लिया और हमने यहाँ पर मतलब समझ लिया कि ये रिपोर्ट कैसा है, कौन लॉन्च करता है, क्या पैरामीटर्स हैं। हम इन्हीं को थोड़ा और एक्सप्लेनेटरी मैनर में देखेंगे। देखिए E I U, economic intelligence unit, इसे रिवील करता है। वो पिछले दस दशकों से एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं, डेमोक्रेसीज को स्टडी कर रहे हैं पूरी दुनिया में। The index made news last year when India has slipped. Last year काफ़ी न्यूज़ में था ये इंडेक्स, क्योंकि इंडिया काफ़ी तेज़ी से गिर गया था। इंडिया की रैंकिंग जो पहले 32 थी, वहाँ से गिर के इंडिया 42 पे आ गया था, और उसके बाद हम लातविया और साउथ अफ्रीका से भी नीचे की रैंकिंग पर आ गए थे। ये सर्वे 165 इंडिपेंडेंट कंट्रीज को इवेलुएट करता है पाँच पैरामीटर्स पे विद इन 10 पॉइंट्स। ये बात हम पहले भी कर चुके हैं। अब पाँच पैरामीटर्स कौन है, उनके यहाँ पे नाम लिखे गए हैं। Electoral process and pluralism, civil liberties, functioning of the government, political participation और पॉलिटिकल कल्चर। ये प्रीलिम्स के लिए भी इंपॉर्टेंट है। अगर पैरामीटर्स पाँच ही हैं तो इंपॉर्टेंट हो जाता है, अगर 15-20 पैरामीटर्स दे दिए गए फिर इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन पाँच ही पैरामीटर्स हैं तो आपको याद रखना चाहिए, ठीक है। तो जो कंप्रहेंसिव सर्वे किया जाता है वहां पर 60 क्वेश्चंस पूछे जाते हैं पांच कैटेगरी में, और उन्हीं क्वेश्चंस के बेसिस पर इवेल्युएशन किया जाता है कि कौन सी कंट्री किस कैटेगरी में आती है। और चार कैटेगरीज भी डिवाइड की गई हैं कि कौन सी डेमोक्रेसी की क्या कैटेगरी है। जो पहली कैटेगरी है that is full democracy, दूसरी फ्लॉड डेमोक्रेसी, तीसरी हाइब्रिड डेमोक्रेसी और चौथा अथॉरिटेरियन रिजीम। फुल डेमोक्रेसी जहां पर डेमोक्रेटिक प्रिंसिपल्स को पूरी तरीके से फॉलो किया जाता है, फ्लॉड डेमोक्रेसी जो कि कहने को तो डेमोक्रेसीज हैं लेकिन प्रिंसिपल्स को अक्सर कॉम्प्रोमाइज कर दिया जाता है। And you must know that India comes here. India जो है वो फ्लॉड डेमोक्रेसी की कैटेगरी में आता है। ध्यान दीजिएगा यूएसए भी इसी कैटेगरी में आता है। ये जो कंट्रीज हैं ये फ्लॉड डेमोक्रेसी हैं। जो स्कैंडिनेवियन कंट्रीज हैं जैसे कि नॉर्वे, स्वीडन, ये सारी कंट्रीज फुल डेमोक्रेसीज में आती हैं। हाइब्रिड डेमोक्रेसीज जहां पर डेमोक्रेसी भी है और वहां पर अथॉरिटेरियन रिजीम भी काम कर रहे हैं। अथॉरिटेरियन रिजीम जहां पर डेमोक्रेसी की कोई वैल्यू नहीं है, जो कम्युनिस्ट देश हैं उन्हें भी इन्हीं कैटेगरी में रख दिया जाता है। तो ये चार आपने क्लासिफिकेशंस देख लिए। अब आइए बात करते हैं। The countries range from Norway scoring the an almost perfect 9.87 out of 10। Norway को सबसे ज़्यादा रैंकिंग दी गई है, उन्हें 10 में से 9.87 पॉइंट्स दिए गए हैं। नॉर्थ कोरिया को अब देखिए ये टॉप कर रहा है, नॉर्वे ने टॉप किया है विद 9.87 आउट ऑफ 10, और जो नॉर्थ कोरिया है उसे सबसे लास्ट में रखा गया है 167 पे, उसे 10 में से 1.08 रैंक किया गया है, सबसे खराब। केवल 20 कंट्रीज ऐसी हैं जो फुल डेमोक्रेसीज हैं, और ये दुनिया की केवल 4.5 परसेंट पॉपुलेशन को कवर करते हैं, यानी कि केवल दुनिया की 4.5 परसेंट पॉपुलेशन ऐसी है जो कि फुल तरीके से डेमोक्रेटिक कंट्रीज में रहती है, ठीक है। Most of the shift has taken place into flawed democracies. Flawed democracies में ही ज़्यादातर जो परिवर्तन है वो देखने को मिले हैं, जो कि सबसे बड़ा ग्रुप है, जो फ्लॉड डेमोक्रेसीज का ग्रुप है वो सबसे बड़ा ग्रुप है, और जो 43 परसेंट दुनिया की पॉपुलेशन है वो फ्लॉड डेमोक्रेसीज में आ जाते हैं। और वन थर्ड जो दुनिया की पॉपुलेशन है वो अथॉरिटेरियन गवर्नमेंट के रूल में रहती हैं, जिसमें सबसे जो बड़ी मेजोरिटी है वो चाइना में रहती है। चाइना को भी अथॉरिटेरियन रिजीम में रखा जाता है। जो नॉर्डिक कंट्रीज हैं वो अक्सर टॉप करते हैं ईयर आफ्टर ईयर, उनकी रैंकिंग काफ़ी अच्छी रहती है बिकॉज वहाँ पर पॉलिटिकल पार्टिसिपेशन काफ़ी अच्छा है, वो काफ़ी अच्छी तरीके से वेलफेयर स्टेट के तौर पे काम करते हैं, प्रोग्रेसिव वर्कर्स राइट हैं, एनवायरमेंटल स्टैंडर्ड्स भी उनके अच्छे हैं। टॉप फाइव कंट्रीज कौन सी हैं, if you want to know then let me tell you the name: Norway, Iceland, Sweden, New Zealand and Denmark. ये रैंकिंग है, फर्स्ट पे नॉर्वे, सेकंड पे आइसलैंड, थर्ड पे स्वीडन, फोर्थ पे न्यूजीलैंड और फिफ्थ पे डेनमार्क। ये पाँच कंट्रीज का रैंक है टॉप फाइव में। और जो नीचे से पाँच देश हैं जिन्होंने सबसे खराब परफॉर्म किया है under the evaluation of democracy, वो जनरली वॉर प्रोन एरियाज हैं, मतलब ऐसी कंट्रीज जहां पर लड़ाइयां छिड़ी हुई हैं, सिविल वॉर छिड़ा हुआ है, लाइक चाड, ये एक अफ्रीकन कंट्री है Chad, Central African Republic, Democratic Republic of Congo, Syria and North Korea, जिसमें देखिए तीन अफ्रीकन कंट्री है, ये सीरिया और नॉर्थ कोरिया एशियन कंट्रीज हैं, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए हमने देखा कि क्या-क्या कंट्रीज हैं जिन्होंने कैसे कैसे अपनी जो रैंकिंग है उसे इवेलुएट किया है। वुमेन के कोटा और सार्क के बारे में कुछ बातें की गई हैं। देखिए वुमेन कैंडिडेट्स को कोटा देना पार्लियामेंट में, उन्हें और ज़्यादा अधिकार देके इंक्लूसिव बनाना जो पार्लियामेंट्री प्रोसेस है उसे, ये एक इंस्ट्रूमेंटल इंपॉर्टेंस देता है कि जो रैंकिंग होगी वो कैसी होगी। जापान ने वुमेन कोटा इंट्रोड्यूस किया था, इसके लिए लेजिस्लेशन 2018 में वो लेके आए हैं। और सब कॉन्टिनेंट में हम बात करें इंडियन सब कॉन्टिनेंट की, वहाँ पर नेपाल ने साउथ एशिया में ऑलरेडी वुमेन को रिप्रेजेंटेशन दे दिया है, जहाँ पर 33% सीट्स जो हैं वो पार्लियामेंट में वुमेन के रिजर्व्ड हैं। Record 40% of women in local bodies, और वहाँ पर 40% सीट्स लोकल बॉडीज में भी रिजर्व की गई हैं। मतलब इंडियन सब कॉन्टिनेंट में Nepal is performing very good towards the representation of women. Bangladesh ने 14% सीट्स रिजर्व कर रखी हैं महिलाओं के लिए। पाकिस्तान ने भी 17% सीट्स लोअर हाउस में और 15% सीट्स अपर हाउस में रेस्पेक्टिवली महिलाओं के लिए रिजर्व करके रखी हैं। अनफॉर्चुनेटली यू कैन सी कि ऐसे ऐसे देशों में भी मतलब रिप्रेजेंटेशन दिया गया है जहां आप उम्मीद नहीं करेंगे। मतलब पाकिस्तान में महिलाओं को रिप्रेजेंटेशन दिया जाएगा, maybe you could not guess that, but यहां पर है। एंड अनफॉर्चुनेटली इंडिया में ऐसा नहीं है। मतलब इंडिया में महिलाओं के लिए जो 33% का रिजर्वेशन का बिल है वो कितने लंबे समय से अटका हुआ है, अभी तक उसे पास नहीं किया गया है। राइटर कहते हैं जो वर्तमान की सरकार है जिन्होंने इतने आनन फानन में 10% रिजर्वेशन इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन को दे दिया, उनके पास पॉलिटिकल विल है, अगर वो चाहें तो वो महिलाओं को भी रिजर्वेशन 33% दे सकते हैं। अगर सार्क कंट्रीज का इवेल्युएशन किया जाए तो इंडिया को 40 वन रैंक किया गया है। श्रीलंका इंडिया के बाद है 71 रैंक पर है और इन दोनों कंट्रीज़ को फ्लॉड डेमोक्रेसी कैटेगराइज किया गया है। मैंने आपको बताया इंडिया फ्लॉड डेमोक्रेसी की कैटेगरी में ही रहता है। बांग्लादेश 88, भूटान 94 और नेपाल को 97 पे रखा गया है, जहाँ पर यह हाइब्रिड रिजीम है। मतलब यहाँ पर डेमोक्रेटिक प्रिंसिपल काम तो कर रहे हैं बट ठीक से नहीं। पाकिस्तान को वन रैंक किया गया है, अफ़गानिस्तान को 143 और ये इन्हें अथॉरिटेरियन रिजीम डिक्लेयर किया गया है। मालदीव्स को रैंक ही नहीं किया गया इस इंडेक्स में, कई सारे देशों को छोड़ दिया जाता है, मालदीव्स को भी छोड़ दिया गया। और श्रीलंका ने काफ़ी ख़राब परफॉर्म किया है साउथ एशिया की सभी कंट्रीज़ में। तो ये इवेल्युएशन हमने शार्क कंट्री में भी देख लिए। अब देखिए इंडिया जो कि हाईएस्ट पोजीशन पे पहुँचा था 2014 में 27, मैंने आपको ग्राफ में दिखाया था अगर आपको याद हो तो। 2014 में सबसे अच्छा हमने परफॉर्म किया था, ट्वेंटी रैंक इंडिया को मिली थी। हम केवल दो रैंक पीछे थे, अगर हम दो रैंक और अवेल कर लेते, अगर हम 25 पे आ जाते तो हमें फुल डेमोक्रेसी डिक्लेयर कर दिया जाता। लेकिन अभी लास्ट ईयर हम फोर्टी सेकंड रैंक पे आ गए, इस साल हमारी रैंक इंप्रूव हुई है 41, लेकिन जो हमारी रैंकिंग है, जो मार्क्स हैं वो 7.23 बहुत अच्छे नहीं है। तो यहाँ पर किन चीज़ों ने इंडिया की रैंकिंग को सबसे ज़्यादा प्रभावित किया है? रिपोर्ट्स ये बताती हैं कि जो कंजर्वेटिव रिलीजियस आइडियोलॉजीज इंडिया में अपने पांव पसार रही हैं, विजिलेंटिज्म, वायलेंस और जो डिसेंट, विरोध को दबाने की कोशिश की जाती है, माइनॉरिटीज़ इनसिक्योर फील करती हैं, मार्जिनलाइज्ड ग्रुप अपने आप को बहुत अच्छी स्थिति में नहीं पा रहे हैं, इन सभी चीज़ों ने इंडिया की रैंकिंग को गिराया है। तो इस दिशा में अगर सरकार काम कर ले जाए तो शायद हम अपनी रैंकिंग को इंप्रूव कर पाएँगे। ये पूरा आर्टिकल हमने यहाँ पर देखा। देखते हैं अगला article hope in Hanoi, paper two से टॉपिक को अगेन आप जोड़ सकते हैं। तो देखिए नॉर्थ कोरिया के लीडर किम जो उन और यूएस प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप की मीटिंग हनोई यानी कि वियतनाम में होने वाली है। ये मीटिंग कल होगी, ठीक है। अभी जो किम जो उन हैं वो हनोई पहुँच चुके हैं, आज मॉर्निंग की रिपोर्ट है और इवनिंग तक डोनाल्ड ट्रंप भी पहुँच जाएँगे। कल ये लोग बातचीत करेंगे। जो मुद्दा है डी न्यूक्लियराइजेशन का कोरियन पेनिनसुला के संदर्भ में, उसी संदर्भ में ये बातचीत की जा रही है। आर्टिकल एक नया पर्सपेक्टिव ले रहा है जिसपे हम चर्चा करते हैं। देखिए वियतनाम जो कि हनोई की कैपिटल है, वो भी एक ऐसी जगह थी जिसके बारे में किसी ने लोगों, किसी भी किसी ने भी सोचा नहीं था कि वहाँ पर डोनाल्ड ट्रंप और किम जो उन मुलाकात करेंगे। जैसे सिंगापुर में अचानक से डिक्लेरेशन ये हुआ, लास्ट टाइम जो मीटिंग हुई थी किम जो उन और डोनाल्ड ट्रंप के बीच में, वो सिंगापुर में हुई थी। तो सिंगापुर की तरह ही लोगों ने वियतनाम की जो कैपिटल है हनोई, वहाँ के बारे में भी नहीं सोचा था कि ये लीडर्स वहाँ पे जाके मिलेंगे। यूएस प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप और नॉर्थ कोरिया के लीडर किम जो उन। देखिए एक समय ऐसा था जब बड़ी एशियन पीस टॉक्स जो थी वो यूरोपियन कैपिटल्स में हुआ करती, जैसे जिनेवा में हो रही हैं। पाँच डिकेड पहले यानी कि पाँच दशक पहले जब अमेरिकन सिविल वॉर वियतनाम में खत्म हुआ तो जब निगोशिएशंस किए जा रहे थे तो वो पेरिस में हुए, ठीक है। दो डिकेड पहले जब तालिबान को सत्ता से उखाड़ फेंका गया, जब उन्होंने नाइन अपॉन इलेवन का अटैक करवाया यूएसए में, तो उसके बाद जब वहाँ पे नई सरकार को स्थापित किया गया तो उसके लिए बॉन में, जर्मनी में बातचीत की गई। एशिया की बातें एशिया में होती नहीं थी, लेकिन अब एक नया अप्रोच होके आ रहा है जब एशियन प्रॉब्लम्स को एशिया में ही रिजॉल्व किया जा रहा है। इट्स नो स्मॉल थिंग, ये बहुत छोटी बात नहीं है कि यूएस प्रेसिडेंट ट्रेवल करके सिंगापुर आते हैं, फिर वो हनोई आते हैं, वो किम के साथ बैठकर बातचीत करते हैं। इवन मोर सिग्निफिकेंट ये है कि ट्रंप गैम्बल करने के लिए तैयार हैं कि जो न्यूक्लियर डील है किम के साथ वो फाइनल हो जाए और जो उनके ऊपर आरोप लग रहे हैं कि वो किम को अपीस कर रहे हैं, उन्हें खुश करने की कोशिश कर रहे हैं, वो उन चार्जेस को भी डील कर रहे हैं। Even limited success for Trump could set in motion profound structural changes in East Asia. कुछ लिमिटेड चेंजेस भी अगर हुए तो भी जो बदलाव है, स्ट्रक्चरल चेंजेस हैं एशिया में, वो काफ़ी ज़्यादा देखने को मिलेंगे अगर थोड़ी बहुत सक्सेस भी ट्रंप को मिल जाती है तो। जियोपॉलिटिकल कंडीशंस के बारे में बात करते हैं कोरियन पेनिनसुला के बारे में और ट्रंप के संदर्भ में इसे एसोसिएट करते हैं। देखिए, पिछले सात दशक से जो यूएसए है उसने हमेशा ये सोच के रखा जब कोल्ड वॉर चल रहा था कि कोरियन पेनिनसुला की जियोपॉलिटिक्स को अनफ्रीज करना, मतलब सही स्थिति में लेकर आना इम्पॉसिबल है। इवन कोल्ड वॉर खत्म हो गया, दो राइवल्स आपस में अच्छी स्थिति में आ गए, लेकिन फिर भी ये परसेप्शन बना रहा कि जो न्यूक्लियर कॉन्फ्लिक्ट है कोरियन पेनिनसुला में और जो किम फैमिली की क्वेस्ट है कि वो 1990 में प्रयास कर रहे थे कि उनके पास न्यूक्लियर वेपन्स हो, इसे रिजॉल्व नहीं किया जा सकता। उसके बाद जो कोरियन पेनिनसुला में प्रॉब्लम्स आई हैं उन्हें खत्म नहीं किया जा सकेगा। Whatever Trump critics might say, Trump को क्रिटिसाइज करने वाले लोग चाहे जो भी कहें, लेकिन कोरियन पेनिनसुला में जो पीस की होप है वो उतनी पहले कभी नहीं थी जितनी आज है। देखिए, जब लास्ट टाइम सिंगापुर में मीटिंग की गई थी किम जोंग उन और ट्रंप के बीच में, तो कुछ जो लोग थे वेस्टर्न कंट्रीज में उन्होंने कहा कि ये बेकार की मीटिंग थी, इससे कोई फायदा नहीं होगा। लेकिन पहली बार जो अमेरिकन प्रेसिडेंट थे, कोरियन लीडर्स थे, कोरियन जो लीडर्स थे वो आपस में मिले या किम जो उनसे मुलाकात हुई, उसे कुछ लोगों ने तो फेल्योर भी डिक्लेयर कर दिया, बट एक्चुअली में ऐसा था नहीं। स्केप्टिक्स जो लोग बचते फिरते हैं या फिर निराशावादी होते हैं, वो लगातार यही जोर दे रहे थे कि जो हनोई की समिट है वो भी फेल हो जाएगी और ट्रंप इसे भी हो सकता है बैड डील बोल के दरकिनार कर दें, किनारे कर दें। लेकिन ट्रंप ने अपने एडवाइजर्स को ओवर रूल किया और ज़्यादा फ्लेक्सिबल प्लान्स बनाए गए कि यूएसए जब निगोशिएट करेगा नॉर्थ कोरिया के साथ तो बहुत ही फ्लेक्सिबल होकर बातचीत करेगा ताकि बातचीत को अंत तक पहुंचाया जा सके। जो कुछ रिपब्लिकन्स थे, कई सारे जो डेमोक्रेट्स थे यूएस कांग्रेस में, उन्होंने भी ट्रंप, जो ट्रंप का एंगेजमेंट है किम के साथ, उसे क्रिटिसाइज करने का प्रयास किया। Speaking to reporters last week, Trump ने यह कहा कि वो बहुत जल्दी में नहीं है डीन्यूक्लियराइजेशन के लिए, कि जो न्यूक्लियर एर्सेनाल है नॉर्थ कोरिया के पास वो उसे तुरंत खत्म कर दे, इस बात के बारे में वो बहुत जल्दीबाजी में नहीं है। यहाँ से उन्होंने हिंट दिया कि वो जो अभी न्यूक्लियर फ्रीज है उससे उस स्थिति को मेंटेन करना चाहते हैं और ग्रेजुअली जो सिचुएशन है उसे इंप्रूव करना चाहते हैं, जिसे एक वाइज स्टेप कहा जाएगा। देखिए, तीन एरियाज हैं जहां पर कोरियन पेनिनसुला में प्रोग्रेस होनी चाहिए या हो सकती है। वो तीन एरियाज कौन से हैं उन पर चर्चा करते हैं। जो पहला एरिया है वो कोरियन पेनिनसुला में पीस रिजीम को लेकर है। देखिए, कोरियन वॉर 1950-1953 में लड़ा गया था इस दौरान, जिसके बाद कोरियन पेनिनसुला दो हिस्सों में बट गया, नॉर्थ कोरिया और साउथ कोरिया। लेकिन देखिए, ध्यान दीजिएगा कि ये वॉर खत्म हो गया, बट एक्चुअली में कोई पीस डील साइन नहीं हुई है, सिर्फ एक सीज फायर डिक्लेयर किया गया है, मतलब युद्ध विराम डिक्लेयर किया गया है, कोई पीस अकॉर्ड साइन नहीं हुआ है। ये सीज फायर एक और जो तीन मेन पार्टीज थी, जैसे कि चाइना, नॉर्थ कोरिया एक और ये थे, दूसरी ओर जो इंटरनेशनल कोलिशन था, इन लोगों ने साइन किया, जिसे यूएस लीड कर रहा था। अभी एक उम्मीद ये रहेगी कि फॉर्मल डिक्लेयर हो जाए, डिक्लेरेशन हो जाए पीस की, कि अब कोई राइवलरी नहीं है नॉर्थ कोरिया साउथ कोरिया के बीच में, एक अच्छा सा पीस अकॉर्ड साइन हो जाए, जिसके बाद दोनों देश लिव हैप्पीली एवर आफ्टर वाला सीन बन जाए, हैप्पी एंडिंग वाला। तो ये काम हो सकता है, मतलब एक अच्छी सी पीस डील साइन हो जाए, ये हो सकता है। और शायद लगता है कि जो ट्रंप हैं वो इस चीज़ के लिए अब तैयार भी हैं। दूसरा काम क्या हो सकता है? Second relates to improvement of US North Korea bilateral relations. US और नॉर्थ कोरिया के बायलैटरल रिलेशंस भी बेहतर हो सकते हैं। लास्ट समिट में किम ने कुछ इनिशिएशंस किए थे, जैसे उन्होंने कोरियन वॉर में जो यूएस सोल्जर्स मारे गए थे उनके रिमेन्स को वापस किया था। तो नॉर्थ कोरिया ने यह भी कहा कि वो न्यू डी न्यूक्लियराइजेशन करने को भी तैयार हैं। ट्रंप भी इसके बदले में नॉर्थ कोरिया के जो लीडर हैं किम जो उन, उनको वो चीज़ दे सकते हैं जिसके लिए काफ़ी लंबे समय से नॉर्थ कोरिया ईगर है, वो है अमेरिका के साथ डिप्लोमेटिक रिलेशंस। तो अगर यूएसए नॉर्थ कोरिया के साथ डिप्लोमेटिक रिलेशन स्टार्ट करता है, that will be a historical approach, जो कि ये दूसरा स्कोप है जो हो सकता है, ठीक है। तीसरी बात यहाँ पर यह है कि जो तीसरा मुद्दा है वो इंटरनेशनल इकोनॉमिक सैंक्शन से रिलेटेड है। देखिए, नॉर्थ कोरिया के ऊपर because of their nuclear quest कई सारे इकोनॉमिक सैंक्शंस इंपोज किए गए हैं। अभी यूएसए इस स्थिति में है नहीं, वो नहीं चाहते कि वो सैंक्शंस को हटा दें, लेकिन फिर भी जो साउथ कोरिया के लीडर हैं मून जे इन, वो ऐसा बिलीव करते हैं कि अगर इकोनॉमिक इंसेंटिव्स दिए जाएँगे किम को, नॉर्थ कोरिया के लीडर को, तो हो सकता है कि जो डी न्यूक्लियराइजेशन है वो और आसान हो और बेहतर हो। तो यहाँ पर ये तीन एरियाज हैं जहाँ पर बेहतर काम किया जा सकता है। देखिए, in moving America from an exclusive focus on denuclearization to more balanced approach that factors in peace and prosperity, केवल डीन्यूक्लियराइजेशन से हटकर एक इंक्लूसिव अप्रोच जो अमेरिका अभी अपना रहा है, जहां पर वो पीस और प्रॉस्पेरिटी को भी फोकस कर रहे हैं, ये बहुत अच्छी बात है। इससे ऑप्टिमिज्म आएगा और संभावनाएं बढ़ेंगी कि नॉर्थ कोरिया और साउथ कोरिया के बीच में जो टेंशन हैं वो ज़्यादा अच्छी तरीके से रिजॉल्व की जा सकती हैं। वॉशिंगटन बार बार इंसिस्ट कर रहा है कि जो प्रोग्रेस है वो सिक्वेंशियल होनी चाहिए, मतलब डी न्यूक्लियराइजेशन धीरे धीरे हो, साथ ही साथ जो पॉलिटिकल और इकोनॉमिक सैंक्शंस हैं नॉर्थ कोरिया के ऊपर उन्हें भी हटा लिया जाए। ट्रंप ने इस बात को भी रिकॉग्नाइज किया कि जो किम की फैमिली के ओरिजिनल रैशनल थे, मतलब आखिर नॉर्थ कोरिया क्यों चाहता था कि उसके पास न्यूक्लियर बॉम्ब हो, किम जो उन और उनकी जो फैमिली थी वो लगातार क्यों कोशिश कर रहे थे कि वो न्यूक्लियर बॉम्ब अपने पास बना के रख लें, इसका एक महत्वपूर्ण कारण ये था, उन्हें ऐसा लगता था कि जैसे अन्य देशों में यूएस इंटरवीन करता है, वहां की सत्ता को उखाड़ फेंकता है, वैसे ही कभी न कभी यूएसए नॉर्थ कोरिया में भी इंटरवीन करेगा और वहां की सत्ता को उखाड़ फेंकेगा। अगर उनके पास न्यूक्लियर वेपन्स होंगे तो अमेरिका ऐसा प्रयास कभी भी नहीं करेगा। तो इस चीज को रिकॉग्नाइज किया गया अमेरिका के द्वारा। उन्होंने कहा कि नहीं, यूएसए ऐसा कुछ भी नहीं करेगा, इनफैक्ट यूएसए नॉर्थ कोरिया की सिक्योरिटी की जिम्मेदारी भी लेगा। तो इसके बाद जो सिचुएशंस हैं वो बेहतर हुई हैं। ट्रंप की जो नई स्ट्रेटजी है, this far without strong support from Moon, ये मून जो नॉर्थ कोरिया साउथ कोरिया के लीडर हैं उनके सपोर्ट के बिना संभव नहीं हो सकता था। Not everyone is talking winning view ménage à trois between Trump, Kim and Moon. Some, देखिए सभी लोगों को ऐसा नहीं लगता कि जो सिचुएशंस हैं वो बेहतर हो सकती हैं इस बातचीत से। जैसे कि जो चाइना है उसे ऐसा लगता है कि यूएस नॉर्थ कोरिया को अप्रोच करके चाइना से उसे दूर करना चाहता है। जापान के भी अपने कुछ कंसर्न्स हैं तो कुछ लोगों को चिंता भी है, बट सभी एशियन कंट्रीज अनहैप्पी नहीं है। कुछ लोगों के लिए काफ़ी अच्छी है, क्योंकि जो पहली समिट हुई ट्रंप और किम के बीच में सिंगापुर में, उसने सिंगापुर की रेपुटेशन को काफ़ी बढ़ा दिया और एशिया को एक इमर्जिंग डिप्लोमेटिक सेंटर के रूप में सिंगापुर को पोर्ट्रे किया। हनोई में जो अभी सेकंड मीटिंग हुई है वो भी एक अच्छा अप्रोच शो करती है। देखिए, इसके पहले सिंगापुर में मीटिंग की गई जो कि एक कैपिटलिस्ट कंट्री है, फिर एक कम्युनिस्ट कंट्री वियतनाम में जो प्लेस है हनोई, वहां पर मीटिंग की गई। इससे जो ट्रम्प, किम, जो नॉर्थ कोरिया के लीडर हैं किम जो उन, उन्हें भी कॉन्फिडेंस आएगा कि नहीं, हर तरीके से इंक्लूसिव तरीके से बातचीत की जा रही है तो और बेहतर तरीके से चीज़ों को डील करना चाहिए। तो ये पूरा आर्टिकल हमने यहाँ पर देखा। देखते हैं अगला article, pedagogy and politics. Pedagogy का मतलब होता है शिक्षा शास्त्र। पेपर टू से टॉपिक को जोड़ सकते हैं एजुकेशन वाले सेक्शन से। आइए बात करते हैं। देखिए, union minister of human resource development ने इन प्रिंसिपल अप्रूवल दे दिया है कि एक नया बोर्ड ऑफ एजुकेशन तैयार किया जाएगा, जिसे कहा जाएगा भारतीय शिक्षा बोर्ड, बीएसबी। ये कैसे होगा? ये बिल्कुल सीबीएसई की तरह होगा। जैसे सीबीएसई रिकॉग्नाइज इंस्टीट्यूशंस होते हैं, कॉलेजेस होते हैं, वो पढ़ाई करवाते हैं, वैसे ही भारतीय शिक्षा बोर्ड से रिकॉग्नाइज्ड कॉलेजेस होंगे, स्कूल्स होंगे जो एजुकेशन देंगे। अब सीबीएसई देखिए इंग्लिश मीडियम एजुकेशन प्रोवाइड करवाता है, उसके लिए सर्टिफिकेशन देता है। और जो बीएसबी होगा वो कैसा सर्टिफिकेशन देगा? वो इंडियन ट्रेडिशनल नॉलेज के लिए सर्टिफिकेशन देगा, ड्राफ्ट सिलेबस तैयार करवाएगा और सर्टिफिकेशन जो है वो भी देगा, सर्टिफिकेट इशू करेगा। ये जिसे सीबीएसई स्कूल्स को रिकॉग्नाइज करता है कि हाँ ये सीबीएसई का स्कूल है, वैसे ही जो भारतीय शिक्षा बोर्ड है वो भी गुरुकुल्स को रिकॉग्नाइज करेगा, पाठशाला को रिकॉग्नाइज करेगा, जो कि वैदिक और मॉडर्न स्कूल की जो एजुकेशन है उन्हें प्रोवाइड करवाएंगे। जो बीएसबी है उसका इस बात को जो मोमेंटम था वो लास्ट वीक तब मिला जब February 23 को एक जो सिलेक्शन पैनल था, जो मिनिस्ट्री का सिलेक्शन पैनल था, उसने ये डिसाइड किया कि जो योगा एंटरप्रेन्योर हैं रामदेव जी, जो पतंजलि को, पतंजलि योग पीठ को चला रहे हैं, was the best among three outfits. उन्हें तीन में से एक बेस्ट आउटफिट, आउटफिट माना गया, जिसके जरिए इस पूरे प्रोसेस को आगे बढ़ाया जा सकता है और बिडिंग के लिए उन्हें बेहतर माना गया। पतंजलि ने भी ये कमिट किया है कि वो 21 करोड़ रुपीस इन्वेस्ट करेंगे बोर्ड के डेवलपमेंट के लिए। उन्होंने पैनल को ये भी इन्फॉर्म किया कि उनके पास नेसेसरी इंफ्रास्ट्रक्चर है इस पर्पज से काम करने के लिए। तो ये कुछ डेवलपमेंट्स देखने को मिले। देखिए, एक अल्टरनेटिव पेडागॉगिकल जो एजेंसी है उसे तैयार करना, ये मुद्दा केवल फंड या फिजिकल इंफ्रा का नहीं है। एकेडमिक पर्सपेक्टिव से इसमें कहीं कोई दिक्कत की बात नहीं है कि इंडियन ट्रेडिशनल नॉलेज को प्रमोट किया जाए, उसके लिए एक अच्छा सा सेक्टर तैयार कर लिया जाए। ऐसा नॉलेज देखिए हमारे सोशल साइंसेस में, ह्यूमैनिटीज़ के करिकुलम में, स्कूल यूनिवर्सिटी में काफ़ी लंबे समय से चला आ रहा है। हिस्ट्री की टेक्स्ट बुक में आपको कई सारे एग्जाम्पल्स मिल जाएंगे वैदिक एज में जो डिबेट्स किए जाते थे उनके। संस्कृत अभी भी स्कूल्स में ऑफर की जाती है, हायर लर्निंग में इंस्टीट्यूशंस में ऑफर की जाती है। इनफैक्ट 2017 में जो इंडियन लैंग्वेजेस हैं उनमें Sanskrit third highest number of post graduate students को अवेल करने वाला सब्जेक्ट था। लेकिन डेफिनेटली अभी बहुत कुछ करने की ज़रूरत है। स्कॉलरशिप इन लैंग्वेजेस में ऊपर नीचे होती रहती है। देखिए, इनके पॉलिटिकल इंप्लीकेशंस भी होते हैं। ऐसा नहीं कि ये केवल इसी पर्सपेक्टिव से किया जा रहा है कि जो इंडिया का ट्रेडिशनल नॉलेज है उसे प्रमोट किया जाए। लेकिन यहाँ पर जो बेसिक ऑब्जेक्टिव्स हैं उन्हें ही हमें अचीव करने की ज़रूरत है, ठीक है। जब हम बात करते हैं एंशिएंट इंडियन नॉलेज की, तो हमें नॉलेज की बात करनी चाहिए, बजाय इसके कि हम उसे वेद, शास्त्र, संस्कृत के साथ इस तरीके से इंटरमिंगल कर दें जहाँ पर उसका जो जुड़ाव है वो नॉलेज से हटकर कहीं और जाने लगे। तो जब हम नॉलेज की बात कर रहे हैं तो हमारा फोकस नॉलेज पर ही होना चाहिए। No getting away from purely links with politics. लेकिन हाँ, वही जो पॉलिटिक्स की बात कर रहे थे इतनी इंपॉर्टेंट नहीं है, इसे हम छोड़ेंगे, ठीक है। In the current political climate, अभी जो वर्तमान का पॉलिटिकल क्लाइमेट है उसमें एम्फेसिस इसीलिए किया जा रहा है, देखिए यहाँ पर तो कुछ कंट्रोवर्शियल बातें ये कह रहे हैं, हमारे एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट नहीं है कि ये मेजोरिटेरियन एजेंडा को पोर्ट्रे करता है और जो एंशिएंट सोसाइटीज़ हैं, हालाँकि ये बात इन्होंने काफ़ी अच्छी कही है, ये लाइन अगर आप काट भी दो तो ये लाइन काफ़ी अच्छी है। ये कहते हैं कि जो हमारी एंशिएंट सोसाइटी थी वहाँ पर काफ़ी ज़्यादा डाइवर्सिटी पोर्ट्रे की जाती थी, डिस्प्ले की जाती थी, कल्चर, रिलीजन, लैंग्वेज, एथनिसिटी। लेकिन वर्तमान में जो एंशिएंट इंडियन को पोर्ट्रे किया जाता है वहाँ पर इस डाइवर्सिटी को रिकॉग्नाइज किया नहीं जाता। तो हमें चाहिए कि अगर हम एंशिएंट नॉलेज की बात कर रहे हैं या फिर वैदिक एजुकेशनल बोर्ड की बात कर रहे हैं, तो हमें उसके लिए जो हमारा एक कोर है कि हमारा जो एंशिएंट इंडियन नॉलेज है वो डाइवर्सिटी को भी रिकॉग्नाइज करता है, हमें उसे भी रिकॉग्नाइज करना चाहिए। तो ये पूरा आर्टिकल हमने यहाँ पर देखा। देखते हैं अगला article, anxious in Itanagar, paper two से टॉपिक को जोड़िए। आइए बात करते हैं। सबसे पहले बेसिक जान लेते हैं। देखिए अरुणाचल प्रदेश में भी वायलेंस इरप्ट होकर आया है परमानेंट रेसिडेंस सर्टिफिकेट के ऊपर, जो कि छह नॉन अरुणाचल प्रदेश शेड्यूल्ड ट्राइब्स को दिया जाने वाला था। परमानेंट रेसिडेंस सर्टिफिकेट ये एक ऐसा सर्टिफिकेट होता है जो कि रिकॉग्नाइज करता है कि जो व्यक्ति इस सर्टिफिकेट के द्वारा सर्टिफाइड है वो अरुणाचल प्रदेश का मूल निवासी है, और ऐसे लोगों को कहा जाता है Arunachal Pradesh scheduled tribe APST, ठीक है, एपीएसटी। जब हम कहते हैं नॉन एपीएसटी, ये ऐसे लोग हैं जिन्हें परमानेंट रेसिडेंस सर्टिफिकेट नहीं मिला है। तो नॉन एपीएसटी को जब ये सर्टिफिकेट देने की बात कही गई, कहां पर? नामसी में, चांगलांग डिस्ट्रिक्ट में और गोरखा लिविंग जो विजयनगर है वहां पर, तो ये वायलेंस शुरू हो गया, क्योंकि जिन लोगों के पास जो एपीएसटीज हैं, जो अरुणाचल प्रदेश शेड्यूल्ड ट्राइब्स हैं, वो नहीं चाहते कि ये सर्टिफिकेशन किसी और को दिया जाए, क्योंकि इसके कुछ एडवांटेजेस होते हैं, वो नहीं चाहते कि वो इन एडवांटेजेस को किसी अन्य व्यक्ति के साथ बांटें, ठीक है। जो प्रोटेस्ट था वो काफ़ी बाद में जाके नॉर्मल हुआ, शांत हुआ, जब गवर्नमेंट ने अश्योर किया कि वो पीआरसी का स्टेटस और किसी को नहीं देंगे। देखिए बैकग्राउंड क्या है, डियोरिस, सोनोवाल, कचरिस, मोरांस, आदिवासीज एंड मिशिंग्स, ये कुछ ऐसी कम्युनिटीज हैं जो काफ़ी लंबे समय से परमानेंट रेसिडेंस सर्टिफिकेट पीआरसी की मांग कर रहे थे। मोस्ट ऑफ द जो कम्युनिटीज हैं शेड्यूल ट्राइब की, ये आसाम के नेबरिंग स्टेट्स में या आसाम में रहती हैं, ठीक है, as scheduled tribes in neighbouring Assam, neighbouring Assam की शेड्यूल ट्राइब्स हैं। लेकिन रिपोर्ट्स के हिसाब से ये ऐसा कहते हैं कि पिछले कई सालों से तो ये अरुणाचल प्रदेश में ही रह रहे हैं, मतलब 50 सालों से ज़्यादा समय से ये अरुणाचल प्रदेश में ही रह रहे हैं, तो आखिर इन्हें पीआरसी क्यों नहीं दिया जा रहा है? इनकी इस मांग को लेकर एक ज्वाइंट पैनल बनाया गया था, कमेटी बनाई गई थी, जिसने ये कहा कि उन्नीस सौ अड़सठ के पहले जो भी कम्युनिटी के लोग अरुणाचल प्रदेश में इसे, अरुणाचल प्रदेश में रह रहे हैं लगातार, उन्हें पीआरसी का स्टेटस दे दिया जाएगा। उसके बाद ये पूरा क्योस स्टार्ट हो गया। अब ये परमानेंट रेसिडेंस सर्टिफिकेशन सर्टिफिकेट है क्या, वो यहाँ पे बताया गया है। ये एक डोमिसाइल सर्टिफिकेट है जिसे परमानेंट रेसिडेंस सर्टिफिकेट कहा जाता है। एक टर्म है जो इसके लिए इस्तेमाल किया जाता है। ये ये प्रूव करता है कि जिस व्यक्ति को सर्टिफिकेट मिला है वो वहाँ का मूल निवासी है, ठीक है, वो वहाँ पर लंबे समय से रह रहा है। इस सर्टिफिकेट मिलने के कई सारे फायदे होते हैं। इसके अलावा जो राज्य सरकार है वो टेम्परेरी रेसिडेंस सर्टिफिकेट भी देता है, टीआरसी। एक पीआरसी होता है, एक टीआरसी होता है। टीआरसी मतलब आप टेम्परेरीली यहाँ पे रह रहे हैं। अब जो सर्टिफिकेट होता है इसका पर्पस क्या होता है? ये एक लीगल डॉक्यूमेंट है जो रेसिडेंस एविडेंस की तरह काम करता है, रेसिडेंस प्रूफ की तरह काम करता है। दूसरी बात कि इसे कई सारे सिचुएशंस में आपको प्रोड्यूस करना होता है। अगर आप एजुकेशन ऑर्गेनाइजेशन में एडमिशन ले रहे हो, जॉब में रिजर्वेशन ले रहे हो स्पेसिफिक कोटा के अंतर्गत गवर्नमेंट जॉब में, तो आपको ये दिखाना पड़ता है कि हाँ मैं यहाँ का मूल निवासी हूँ, ठीक है। राशन परमानेंट रेसिडेंस सर्टिफिकेट के तौर पर इसका इस्तेमाल किया जाता है और वेरियस स्कीम्स में या स्कॉलरशिप अवेल करने के लिए भी आपको सर्टिफिकेट देना होता है। अगर आपके पास सर्टिफिकेट नहीं है तो आप ये कई सारे बेनिफिट्स अवेल नहीं कर सकते, इसीलिए अदर कम्युनिटीज़ भी इसकी मांग करती रहती हैं, ठीक है। अब देखिए अभी मुद्दा ये है कि सिटीजनशिप अमेंडमेंट बिल को लेकर काफ़ी क्योस था, उसके बाद अभी पीआरसी को लेकर मुद्दा हाईलाइट हो गया है। एक ज्वाइंट हाई पावर्ड कमेटी का निर्माण किया गया था जिसने रिपोर्ट में यह कहा कि उन्नीस सौ अड़सठ के पहले जो कम्युनिटीज वहां पे रह रही हैं उन्हें पीआरसी का रिकग्निशन दे दिया जाना चाहिए। उसके बाद लोग काफ़ी गुस्से में आ गए, उन्होंने डिप्यूटी चीफ कमिश्नर के घर पर हमला किया, कई सारी पब्लिक बिल्डिंग्स को नुकसान पहुंचाया गया, इंक्लूडिंग जो all Arunachal Pradesh students union का जो, जो बिल्डिंग थी उसे भी नुकसान पहुंचाया गया। दो लोगों की जान गई पुलिस फायरिंग में इस मुद्दे को डील करने के लिए। मुद्दा तब जाके कुछ हल्का हुआ, शांत हुआ, जब सरकार ने अनाउंस किया कि वो J H P C joint high powered committee की जो रिपोर्ट है उसे नहीं मानेंगे और बाकी लोगों को जो पीआरसी का दर्जा है वो नहीं दिया जाएगा। जो टेंस कंडीशन है स्टेट की कैपिटल में वो तीन और तीन डिस्ट्रिक्ट्स में वो स्प्रेड है। पीआरसी की डिमांड नहीं है, ये काफ़ी पुरानी डिमांड है। समझने वाली बात है कि ये बार बार क्यों उठ जाती है। पीआरसी देखिए एक नेसेसरी डॉक्यूमेंट है जो ज़रूरी होता है वहाँ पर सर्विसेज को अवेल करने के लिए, वही बात है जो मैं आपको पहले बता चुका हूँ। Clearly not everyone agrees with this reasonable position. हर व्यक्ति चाहता है कि जो बहुत लंबे समय से वहाँ पे रह रहे हैं वो चाहते हैं कि उन्हें पीआरसी का दर्जा मिल जाए। प्रोटेस्ट उसके बाद हुआ जब ये कहा गया कि हाँ दर्जा दिया जाएगा। अब जो लोग वहाँ पे हैं उन्हें ऐसा लगता है कि अगर बाकी लोगों को भी दर्जा दे दिया जाएगा तो उनकी अपॉर्चुनिटीज़ कम हो जाएंगी, श्रिंक हो जाएंगी, तो मॉब वायलेंस शुरू हो गया। यहाँ पर देखिए सिटीजनशिप अमेंडमेंट बिल के साथ साथ ये मुद्दा भी आइडेंटिटी के क्वेश्चन को रेस करता है। उन्हें ऐसा लगता है कि बाकी लोग वहां पर आ जाएंगे, उन्हें भी दर्जा मिल जाएगा, तो जो उनकी आइडेंटिटी है वो खतरे में पड़ जाएगी। तो नॉर्थ ईस्ट की जो कॉम्प्लेक्स सिचुएशन है उसे आइडेंटिफाई करके एड्रेस करने की जरूरत है। ये पूरा आर्टिकल हमने यहाँ पे देखा।
दस जून के लिए बैचेस अनाउंस्ड हैं, फिर रिलैक्सेशन चार्ट यहाँ पर है, आप इसे देख सकते हो। इसके अलावा 26 February यानी कि आज से हिंदी मीडियम में बैचेस अनाउंस्ड हैं, पर्यावरण एवं पारिस्थितिकी के साथ आप इसके लिए भी इंफॉर्मेशन अवेल कर सकते हैं ऑन this number. एक interview का क्वेश्चन है, कल मैंने एक सवाल पूछा था, आप लोगों ने, कुछ लोगों ने जवाब भी दिया था कि ऐसा कौन सा देश है जो इंडिया पाकिस्तान के डिस्प्यूट को इमीडिएट कर सकता है। आज मैं आपसे पूछ रहा हूं कि क्या इंडिया इस स्थिति में है कि वो ग्लोबल इश्यूज को इमीडिएट कर सके? जैसे आज वियतनाम और सिंगापुर इमीडिएट कर रहे हैं ना, यूएस और नॉर्थ कोरिया की मीटिंग्स को वहां पे प्रिसाइड किया जा रहा है, तो क्या इंडिया ऐसी स्थिति में है कि वो भी ऐसा कर सके? सवाल का जवाब कमेंट बॉक्स में दीजिएगा। यहाँ पर हमारा सेशन समाप्त होता है। Thanks for watching this discussion. Thanks.